Hello friends, मैं हूँ आपके समनी गोरो मिगलानी, हम पढ़ रहे हैं 12th class की business studies, तो हमारा जो chapter continue चल रहा है, वो है capital structure का, अब तक हमने इस chapter में क्या-क्या study कर लिया है, एक बार जान लेते हैं, capital structure क्या होता है, financial structure, capitalization, debt capital और equity share capital दोनों में क्या difference है, debt capital और preference share capital, दोनों में क्या समानता हैं और दोनों में क्या ऐसमानता हैं, महलब similarities और dissimilarities, फिर हमने डिसकस किया था कि financial leverage क्या होता है, और financial risk क्या होता है, पीछे वाली वीडियो के last में हमने एक topic hold पर रखा था कि trading on equity क्या होता है, तो वही topic अब हम इस वीडियो के through continue करने जा रहे हैं, trading on equity, बिल्कुल simple topic है, बिल्कुल easy topic है, बस हमको एक बार non-stop इस वीडियो को देखना है, आप इस typical topic को ही बहुत easy language में अब समझने वाले हैं, trading on equity, trading on equity को हम हिंदी में बोलते हैं, समता परवयपार, समता लगा लो की हिंदी में हम कह सकते हैं कि एक coordination बना के रखना हैं अपने को, समता का मतलब यह नहीं है कि equity, समता का मतलब है कि हमने एक coordination बना के रखना है, और इस धंग से काम करना है, कि हमारी income increase हो जाए, किसकी income increase हो जाए, हमारी company ने reality में जो पैसा लि होते हैं equity shareholder इनकी income में increase करना तो इनकी income में increase करने के लिए company क्या खेल खेलती है trading on equity का अब trading on equity है क्या इसको हम थोड़ा सा जान लेते हैं trading on equity का मतलब है कि company equity share capital के base पर fixed cost capital को receive करके equity shareholders की income में increase करती है ध्यान से सुनिए मैं फिर से repeat कर रहा हूँ equity share capital के base पर company fixed cost capital को receive करके equity shareholder की income में increase करती है ये केवल तभी possible हो सकता है जब हमारी return on investment fixed cost capital से ज़्यादा हो ठीक है ये केवल सब possible हो सकता है इनकी income तब ही increase हो सकती है जब company की return on investment ज़्यादा हो किसे fixed cost capital से for example मैं चोटा सा example अपको देता हूँ local example माल लीजिए मेरा नाम A है मैं क्या करता हूँ एक person से एक लाग का loan लेता हूँ कितने का एक का मैंने इस person को कितना interest देना है 10% interest देना है मैं यही पैसा किसी और person को दे देता हूँ यह person माल लो B है मैंने B को यही पैसा 20% पे दे दिया कितने परसेंट पे दे दिया 20% पे आप सोच कर देखो कि मैंने वहाँ पैसा लगाया B पे पैसा लगाया यह लगा लो कि मैंने B company में पैसा लगाया मेरे को return on investment मुझे कितना मिल रहा है 20% जबकि मैंने इस वाली party को कितना पे करना है 10% तो आपको क्या लग रहा है कि मुझे 10% का benefit होगा के नहीं होगा बिल्कुल होगा क्योंकि मैंने किसी से 10% में पैसा लेकर आगे किसी को 20% में दे दिया तो 10% का फाइदा मुझे हो जाएगा इसलिए आपको ये topic यहां पे काहर जा रहा है कि मान लीजिए कि मैंने preference share capital और debt capital और debt capital से मान लो मैंने एक लाक रुपया लिया और ये पैसा मैंने और कहीं पर लगा दिया 10% में मैंने इन से लिया और 20% में मैंने आगे लगा दिया तो मेरी return on investment जादा होनी चाहिए जितना मैंने इनको pay करना है उससे जादा मैंने इन दों लोगों कितना पे करना है 10% जबकि मैं कहीं और पैसा इन्वेस्ट करूँ वहाँ से मेरी रिटर्न ज़्यादा होनी चाहिए मलब कंपनी कहती है कि equity shareholders की income के अंदर scale तभी increase हो सकता है जब आप खुद fall to कमाओ उनको देने की बजाए उनको तो हमने देना ही है 10% पर हमारी कमाई 10% से ज़्यादा होनी चाहिए ठीक है अब बात आती है कि preference share capital और debt capital को हम fixed cost capital क्यों बोलते हैं fixed cost capital हम इन दोनों को क्यों बोलते हैं क्योंकि company ने preference share capital वालों को बोल रखा होते है कि आपका dividend मानलो 10% fixed रहेगा इनको भी बोल रखा है कि तुमको interest मिलने वाला है 8% तो इनको जो भी मिलना होता है वो पहले से ही fix होता है तो fix होने की वज़े से हम इन दोनों resources को क्या बोलते हैं fixed cost capital बोलते हैं क्योंकि इनको कितनी capital के ऊपर कितना क्या pay कर रहा है company को already पता होता है जबकि equity shareholders को company ने कितना pay करना है dividend कमपनी को नहीं पता होता ठीक है तो इसलिए इन दोनों resources को ही हम सिरफ क्या बोलते हैं fixed cost capital तो हमारी fixed cost capital से income ज़ादा होनी चाहिए return on investment ज़ादा होनी चाहिए तभी तो हम equity shareholder की income में increase कर पाएंगे अब company के मालिक ने companies में पैसा लगाया पलस बाहर से भी पैसा उधार ले लिया तो ये वाला पैसा उधार लेकर हमने बाहर तो किसी को ज़ादा पे दे दिया और हमने खुद बाहर किसी को कम देना है तो equity shareholders मान लो ये A हैं ये company है तो company को ultimately क्या हो जाएगा company की income में ultimately तब ही increase हो जाएगा अब बात आती है कि जो preference shareholder होते हैं और जो ये debentures के अंदर जिनोंने पैसा लगाया होता है मलब debenture holders इनका company के अंदर जो part होता है वो limited होता है क्या होता है इनका part company में limited क्योंकि इनोंने जितना पैसा लगाया होता है इनको एक time period के बाद वापिस भी मिल जाता है पलस इनको ये भी पता होता है कि हमको fixed rate से कितना interest और कितना dividend मिलने वाला है ठीक है तो इन दोनों को पहले से पता होता है अब बात आती है कि debenture holders company में पैसा लगाना कब पसंद करते है ये उस company में पैसा लगाना पसंद करते है जिस company की equity share capital जितनी ज़्यादा होगी क्योंकि अगर कल की rate में पैसा डूब भी गया company डूब भी गई तो कम से कम इनका पैसा नहीं डूबेगा इनको सबसे पहले पैसा return होता है company के डूबने की situation में क्या होता है debenture holder को पहले पैसा मिलता है फिर पैसा मिलता है preference share holder को फिर पैसा वापिस आता है equity shareholders को हाना कि company के माली कौन है equity shareholders फिर भी इनको सबसे last में पैसा मिलता है तो debenture holders के थूप कंपनी को पैसा दे कर अपने आपको सबसे ज़्यादा सेफ महसूस करते हैं पर सेफ महसूस तभी करेंगे जब उस कंपनी के पास equity share capital हो क्योंकि कंपनी को डूबने की हालत में दिवालिया होने की हालत में कंपनी लोगों को पैसा अगर नहीं दे पारी है तो कंपनी सबसे पहले पैसा किसको रिटरंट करने वाली है डिबेंचर्स होल्डर को इसलिए debentures holder उस company में पैसा लगाना पसंद करते हैं जिस company के पास equity share capital जितनी ज़्यादा होती है क्योंकि company की डूबने की सिती में सबसे पहले पैसा debentures holder को मिलेगा अब हमारा topic आ रहा था कि ये company fixed cost capital से पैसा receive करके equity share holder की income में increase कैसे करती है तो इस topic को समझने के लिए हम दो company का example लेते हैं एक company ऐसी जिनों ने debentures issue ही नहीं किये और दूसरी company ऐसी जिसने debentures को issue किया हुआ है वहां से benefit ले रही है और equity share holder की income को increase करके दिखा रही है हम एक चोटा सा example लेके देख लेते हैं इस example के अंदर हमारे सामने x और y दो company है यह देखिए x और y दो company है x के पास सिरफ equity share capital है 10 लाग y के पास equity share capital है 4 लाग debentures एमपने 6 लाग ultimately x और y दोनों ने 10 लाग और 10 लाग की capital लगाई हुई है x की जो equity share capital है वो हर share 10 लाग मलब 1 लाग share into 10 लाग y के पास 40,000 share है हर share कितने रुपई का है 10 लाग तो यह इसलिए होगे 4 लाग तो x company के पास debentures है नहीं तो बट x company ने पूरा पैसा किस से लिया हुआ है equity share holder से y ने 4 लिया हुआ है equity share holder से 6 लाग लिये हुए है debenture holder से तो हमारे पास total total दोनों company के पास 10 लाग 10 लाग लगे हुए है अब दोनों company की income earning before interest and tax 2 लाग है और tax की rate मालो 30% है तो हम दोनों company का comparison करके देख लेते हैं देखो पहली company ने तो debenture जारी नहीं किये हुए दूसरी company के पास debenture है तो इस topic को हम थोड़ा सा calculate करके देखते हैं कि दोनों में से फाइदा किसको होएगा किसके share holders को ज़्यादा income मिलने वाली है तो इसको हम थोड़ा सा solve करके देखते हैं ये X company ये Y company X company के पास भी कितना profit है 2 लाग ये है Earning, Before, Interest and Tax EBIT अब X company ने तो debentures की उपर interest pay करना ही नहीं है तो interest की बात X company के लिए तो है ही नहीं इसने तो कोई interest pay करना नहीं है Y company ने कितना debenture issue की हुए 6 लाग 6 लाग के उपर 10% का interest pay करना है तो 6 लाग का 10% करोगे तो Y company ने 60,000 का interest pay करना है ठीक है interest pay करने के बाद X company की income Y company की income सिरफ अभी interest pay करने के बाद अब companies ने क्या करना होता है जितनी भी income कमाती है उसके उपर 30% tax भी pay करना है अब हम क्या करते हैं tax minus कर देते हैं tax किसका minus करेंगे जो हमारी profit earning है 2,000,000 का 30% हमने tax pay करना है तो आप 60,000 tax pay कर दो इसके पास रहे गए 1,400,000 इसका भी हम tax pay कर देते हैं 1,400,000 का 30% ठीक है तो हम क्या करेंगे दोनों की calculations एक बर करके देख लेंगे इसका आ गया 98,000 अब देहान से देखिए X company के पास कितने share है 1,000,000 हम X company की earning पर share निकाल लेते हैं X company के पास profit है 1,400,000 और X company के पास equity share कितने है 1,000,000 तो हम 1,400,000 को 1,000,000 से divide करके देखते हैं क्योंकि X company के पास कितने share holder है मालो 1,000,000 तो हमने क्या किया 1,400,000 को 1,000,000 shares से divide कर दिया तो हर company के share holder को 1,400,000 पैसे income हो रही है ठीक है Y company का देखिए Y company के पास है 98,000 income अब Y company के पास equity share कितने है 40,000 तो 98,000 को हम 40,000 equity share holder से divide कर देते हैं तो 98,000 को जब आफ 40,000 से divide करोगे तो Y company earn कर रही है 2,45 पैसे मलब Y company के हर share holder को income हो रही है 2,45 पैसे जबके X company के हर share holder को कमाई हो रही है 1,40 पैसे अब ध्यान से देखो कि कौन सी company ज़्यादा कमा रही है कौन सी company income ज़्यादा कमा के दे रही है Y company अपने share holders को ज़्यादा कमा के दे रही है क्योंकि Y Company ने क्या यूज किया है Fixed Cost Capital को यूज किया है किसको डिबेंचर्स को इसने डिबेंचर्स का फाइदा लेकर क्या किया अपने Equity Shareholders की Income के अंदर Increase किया है जबकि X Company ने डिबेंचर्स इशू किये ही नहीं हुए थे तो उसकी Income पर Share कमा रही है कितनी आ रही है एक रुपे चालिस पैसे ठीक है तो ये Company अपने Customers के अपने Shareholders की Income में केवल तभी Increase कर सकती है जब Return On Investment ज़्यादा हो किस से? Fixed Cost Capital से यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें Company कितना Profit कमा रही है दोनों Company दो लाख दो लाख कमा रही है Y की अगर मैं बात करूँ Y ने कितना कमाया है दो लाख Total Capital कितनी लगाई हुए है 10 लाख Y ने 10 लाख लगाया कमाया 2 लाख 10 लाख के उपर अगर 2 लाख की कमाई की बात करूँ तो company को वाई को return on investment कितनी मिल रही है return on investment का मतलब है कि मैंने जितना पैसा लगाया उसकी उपर मुझे profit कितना हुआ 2 लाग तो 2 लाग को अगर आप 10 लाग से comparison करा के देखोगे तो मेरी return on investment कितनी है 20% return on investment है मेरी 20% जबकि debentures holder को मैंने सिर्फ कितना pay करना है 10% मैंने बाहर से पैसा लिया उनको मैंने pay करना है 10% जबकि मैं खुद कितनी कमाई कर रहा हूँ 20% इसका मतलब है कि मैं अपने shareholders की income में increase करके दिखा सकता हूँ यही topic मैंने आपको starting में वोला था एक company जिसकी return और investment ज़्यादा है किस से? interest और dividend को pay करने की rate से तो company तब ही सिरफ उसी situation में अपने shareholders की income में increase करके दिखा सकती है इसलिए why अपने companies के shareholders को profit कमा के दे रही है क्योंकि company ये shareholders कितरे थे? 40,000, 40,000 share, 10 रपे का एक share ultimately इसलिए हमने यहाँ पर 98,000 को 40,000 से ही divide करके दिखाया तो company के हर shareholder के पास इसलिए 2 रुपे 45 पैसे का फाइदा हो रहा है जबकि X company को सिरफ फाइदा कितना हो रहा है? एक रुपया 40 पैसे तो I hope ये topic आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा तो next video के अंदर इस topic को हम थोड़ा सा और continue कर रहे हैं इसी topic का हमने एक example और लेना है तो जल्दी से next video आप देखिए एक परी मिलते हैं जल्दी से next video में